हेलो बच्चों, स्वागत है आपका इस प्यारे से परिवार Sansarpur में, जिसमें हम आज की क्लास में चर्चा करेंगे कक्षा 10 की गणित चैप्टर 13 का जो सांख्यिकी है उसके वन शॉट की, ठीक है। और आज की क्लास में आपको मिलने वाले सारे के सारे एम सी क्यूज पे क्वेश्चन, ठीक है, जो भी वैकल्पिक प्रश्न है वो सारे के सारे मिलेंगे और साथ में अति लघु उत्तरीय प्रश्न भी हम आज सॉल्व करेंगे, ठीक है। और जो भी क्वेश्चन होंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, क्योंकि सारे के सारे अधिकतर क्वेश्चन आपको प्रीवियस क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। जैसे आपका पहला नंबर प्रश्न 2020 में आया है, दूसरा आपका 2022 में आया है, ये एनसीईआरटी का प्रश्न है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इसमें देखिए क्या लिखा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है, कौन सी केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है, यानी केंद्र से हम नहीं नाप सकते, ये उसमें कहा गया है। तो इसमें जो है ये ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है, मानक विचलन केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है, ठीक है। इसके बाद दूसरा नंबर, एक बारंबारता बंटन के लिए माध्य, माध्यिका और बहुलक में संबंध क्या होता है, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। अब इसमें आपको चार विकल्प मिल रहे हैं, पहला ए, बी, सी और डी। जल्दी से बताइएगा, तब तक हम अगला क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। तीसरा देखिए, सूत्र एक्स आई बराबर, एक्स आई मतलब समांतर माध्य बराबर A plus sigma F I into X I बटे सिग्मा एफ आई गुणे एच, यानी इस फार्मूले का इस्तेमाल जो है जब हम करते हैं वर्गीकृत बारंबारता बंटन का माध्य प्राप्त करने के लिए यू आई हम कैसे निकालते हैं, कौन सा फार्मूला लगाते हैं जिससे हमारा यू आई निकलता है, यानी ये, इसे हम कैसे निकालते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि यू आई का जो फार्मूला होता है वो होता है एक्स आई माइनस ए बटे में एच। तो ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर है, ठीक है। और चौथा नंबर देखिए, बारंबारता बंटन की माध्यिका आलेखीय विधि से निम्नलिखित में से किसकी सहायता से ज्ञात की जा सकती है, कौन सी विधि से, आलेखीय विधि। तो आयत चित्र आलेखीय विधि नहीं है, बारंबारता वक्र आलेखीय विधि नहीं है, बारंबारता ये ऑप्शन नंबर सी है, बारंबारता बहुभुज ये आपका आलेखीय विधि हो सकता है, लेकिन इसमें सबसे शॉर्टकट कौन सा है, सबसे अच्छा तोरण, ठीक है। तोरण जबकि आपके चैप्टर से हट चुका है, ठीक है। तो चलिए आपने दूसरे क्वेश्चन का कौन सा विकल्प सही किया है ये आप लोग बताइएगा जल्दी से, ठीक है, जल्दी बताइएगा कौन सा आपने सही किया है। चलिए, तो ये आपका option number C is right answer है, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये तीन और चार, ये चौथे जो क्वेश्चन है ये आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर आगे के क्वेश्चन।
आगे क्वेश्चन देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर पाँच, छः और सात, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच में कहा गया यदि पाँच, दस, पंद्रह, आर बीस, पैंतीस और चालीस का समांतर माध्य इक्कीस हो तो आर का मान ज्ञात कीजिए। ये दो हज़ार बाईस तेईस में तेईस में पूछा गया है। और जो क्वेश्चन नंबर छः है दो हज़ार बीस बाईस तेईस, और ये वाला भी दो हज़ार बीस बाईस तेईस में पूछे गए प्रश्न, ठीक है, यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों ये। चलिए तो हमें क्या ज्ञात करना है, हमें आर का मान ज्ञात करना है, जबकि यहाँ पर समांतर माध्य में दे दिया है, ठीक है। तो सॉल्व करेंगे, पांचवा नंबर लिखेंगे, सॉल्व नंबर पाँच, फार्मूला लगाएंगे समांतर माध्य का, समांतर माध्य बराबर फार्मूला क्या होता है, पदों का योग, पदों का योग बटे पदों की संख्या, ठीक है, ये फार्मूला होता है। जबकि समांतर माध्य में दे दिया कि इतना है इक्कीस है, इक्कीस, पदों का योग सबको जोड़ना है, कितना हो जाएगा पाँच प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस आर प्लस बीस प्लस पैंतीस प्लस चालीस बटे में कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये हो जाएगा सात, ठीक है। तो सात का इधर मल्टीप्लाई हम कर सकते हैं तो कर देंगे, तो ये इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा इक्कीस गुणे सात बराबर, इन्हें हम जोड़ लेते हैं, कितना हो जाएगा देखिए, ये हो जाएगा चालीस और ये दोनों मिलकर चालीस चालीस अस्सी, अस्सी बीस हो जाएगा कितना सौ, सौ और दस और दस एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस, कितना हो गया एक सौ पच्चीस प्लस आर, ये आपका आर, इसका गुणा कराएंगे तो सात इक्यानवे सात, सात दूनी चौदह बराबर एक सौ पच्चीस प्लस आर, तो एक सौ सैंतालीस माइनस एक सौ पच्चीस बराबर आर, घटाएंगे सात में से पाँच जाएगा तो हो जाएगा दो, चार में से दो जाएगा तो हो जाएगा दो बराबर आर. तो आर का मान कितना निकल के आया बाईस, option number B is right answer, ठीक है। तो कहीं पर कोई समस्या कोई दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट्स जरूर करें, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच आपका सॉल्व हुआ, इसको करते हैं रफ, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो हम अगला क्वेश्चन को अब सॉल्व करेंगे, तो इसको कर दिए हमने रफ, ठीक है।
तो हमें जो है अब कौन सा सॉल्व करना है, छठा नंबर। फार्मूला आपका यही लगेगा, क्योंकि उसने क्या कहा है, देखिए कहा एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का समांतर माध्य ज्ञात करना है। तो एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्या कौन होती है, एक प्लस दो प्लस तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, बटे में आपका क्या आ जाएगा नौ। इन्हें सबको जोड़ लेना है, ठीक है। देखिए जोड़िए, ये हो जाएगा तीन तीन छः छः चार दस, यहाँ तक आप, आपका कितना हो गया दस हो गया, ठीक है। ये हो गया दस पाँच पंद्रह और पंद्रह पंद्रह ये हो गया। अब इधर का जोड़ लीजिए, सात छः तेरह, तेरह में सात जोड़ देते हैं तो बीस हो जाएगा, बीस एक इक्कीस, इक्कीस और नौ कितना हो जाएगा तीस, तीस ये हो गया। यहाँ तक कितना हो गया तीस, ये इतना है तीस। इधर हमने कितना जोड़ा था, आ, कितना जोड़ा था सात पंद्रह था, ठीक है। तो दोबारा जोड़ लीजिए, तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह, अब पंद्रह तीस कितना हो गया, पंद्रह तीस पैंतालीस हो गया। तो ये हो जाएगा पैंतालीस बटे नौ, काटेंगे नौ बना पैंतालीस, यानी कि इसका समांतर माध्य आएगा पाँच, ठीक है। तो समझ में आया कि नहीं आया? अब इसके बाद जो है हम लास्ट क्वेश्चन यानी कि सातवां नंबर करेंगे, लास्ट क्वेश्चन नहीं, तो इसको करते हैं हम रफ और सातवां नंबर क्वेश्चन को अब सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसको भी करते हैं रफ और ये हो जाएगा सातवां नंबर। एक से पंद्रह तक की सम संख्याओं का समांतर माध्य पूछा है, तो पहले तो हम संख्या लिख लें, एक से पंद्रह तक की सम संख्याएं। तो यहाँ पर लिखेंगे एक से पंद्रह तक की सम संख्याएं बराबर दो चार छः आठ दस बारह चौदह हो गए। अब जो है हम इस फार्मूले में रखेंगे पदों का योग, सबको हमें जोड़ना होगा। दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ दस प्लस बारह प्लस चौदह और बटे में पदों की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब इन्हें सबको जोड़िएगा, चार दो छः छः बारह बारह आठ बीस दस तीस, तीस दस चालीस दस पचास, अब पचास चार चौवन दो छप्पन, कितना, छप्पन बटे सात, काटेंगे सात एक नौ सात, सात आठ छप्पन, यानी कि आंसर जो है वो आपका आठ आएगा। ऑप्शन नंबर इसका बी भी बी है। सहयोग की बात ये है कि तीनों के तीनों ऑप्शन, तीनों के तीनों क्वेश्चनों में क्या है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। ठीक है, तो चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर सात के बाद हम लोग सॉल्व करेंगे इनके आगे के क्वेश्चन। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर आठ, नौ और दस। ठीक है, ये भी तीनों क्वेश्चन जो है प्रीवियस क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें कहा गया है यदि किसी बारंबारता बंटन का माध्य बीस दशमलव पाँच तथा माध्यिका बीस हो तो उसका बहुलक होगा। अब सबसे पहला खास ये है कि इसमें आपको फार्मूला याद होना चाहिए। अभी हमने शायद क्वेश्चन कौन सा था, दूसरा दूसरा तीसरा क्वेश्चन था जिसमें हमने माध्यिका और समांतर माध्य के बीच संबंध का एक सूत्र बताया था, वही सूत्र यहाँ पर लगेगा। तो यहाँ पर हमें बहुलक निकालना, तो बहुलक का फार्मूला क्या हो जाएगा, लिखेंगे साल्व नंबर आठ, बहुलक बराबर, बहुलक बराबर होता है तीन गुणे माध्यिका, माध्यिका माइनस दो गुणे समांतर माध्य। ठीक है, इस फार्मूले को याद कर लीजिएगा, इससे एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बन जाता है। ठीक है, चलिए तो ये हो जाएगा आपका तीन गुणे माध्यिका आपकी ये है, कहाँ भाई ये बीस माध्यिका है, तो हो जाएगा बीस माइनस दो गुणे समांतर माध्य ये रहा जो कि ये बीस दशमलव पाँच, तो हो जाएगा बीस तेईस साठ माइनस ये हो जाएगा कितना इकतालीस। आप गुणा कराएंगे तो पाँच दूनी दस के जीरो हो जाएगा, हासिल एक। ठीक है, देखिए गुणा कर सकते हैं, दो पंच दस के जीरो हासिल एक, दो जीरो जीरो और एक हो जाएगा ये एक, दो दूनी चार, एक अंक पे दशमलव, तो आप देख लीजिए कितना है इकतालीस आएगा। ठीक है, तो इसको घटा देते हैं, दस में से एक जाएगा नौ, पाँच में से चार जाएगा एक, यानी कि option number C is right answer. ठीक है, चलिए अब इसके बाद जो है हम नौवां नंबर को सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व नंबर नौ। ठीक है, इसमें कहा गया कि n प्रेक्षणों का माध्य एक्स बार है, यदि प्रत्येक प्रेक्षणों को ए से बढ़ा दिया जाए तो नया माध्य क्या होगा। अब मान लीजिए, मान लेते हैं रैंडम कि एक दो तीन चार, चार तीन सात, सात दो नौ एक दस, ये आपके जो है क्या है, एक अंक है। ठीक है, इनका यदि हम समांतर माध्य निकालते हैं तो क्या निकल के आएगा इसका जो है, यदि हम क्या निकालते हैं समांतर माध्य यानी एक्स बार, तो होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। इनको जोड़ दें तो एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार बटे में चार, चार तीन सात दो नौ एक दस, कितना हो जाएगा? दस बटे चार। वैसे एक अंक हम और कोई ले लेते जिससे ये पूरा पूरी तरह से मतलब कि आ जाता, पूरी तरह से कट जाता, ये होता है तो ज़्यादा अच्छा होता। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पर पाँच ले लें, कितना? पाँच। तो इसमें पाँच हम और ऐड कर देंगे, कितना ऐड करेंगे? पाँच। कितना हो जाएगा? दस पाँच पंद्रह और बटे में कितनी संख्या? पाँच है, तो हो जाएगा पंद्रह बटे पाँच। काटेंगे तो कितना आ जाएगा? तीन। समांतर माध्य कितना आया? तीन। यही इन संख्याओं में हम क्या कर देते हैं, एक जोड़ देते हैं। कितना? मात्र एक जोड़ देते हैं सभी संख्याओं में। तो ये आपका बन जाएगा दो, ये आपका बन जाएगा तीन, ये चार, ये पाँच और ये छः। अब यदि इनका हम समांतर माध्य निकालें तो इनका योग दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः बटे में कितना? पाँच। जोड़ेंगे कितना आएगा? पाँच पाँच दस, दस बीस, बीस बटे पाँच, काटेंगे तो कितना आ जाएगा? चार। हमने केवल इन प्रेक्षणों में, इन अंकों में मात्र सभी में एक बढ़ाया है, जिसकी वजह से क्या फर्क पड़ा कि समांतर माध्य में भी एक बढ़ गया। इससे एक बात हमें कंफर्म पता हो गई कि हम इनमें जो भी फेरबदल करेंगे, इन अंकों में जो भी फेरबदल करेंगे, वही समांतर माध्य में फेरबदल हो जाएगा। यानी कुछ जोड़ेंगे तो उतना ही जुड़ेगा, कुछ घटाएंगे तो उतना ही घटेगा, गुणा करेंगे तो भी उतना ही गुणा होगा, भाग करेंगे तो भी उतना ही भाग होगा। समझ में आया कि नहीं? समांतर माध्य में उतनी वही इफेक्ट पड़ेगा जो इन अंकों में आपने इफेक्ट डालेंगे। कहने का मतलब ये है कि यदि हम इन सभी में दो जोड़ दें तो समांतर माध्य में दो जुड़ जाएगा, यदि इनमें हम दस जोड़ दें तो समांतर माध्य में दस जुड़ जाएगा, यदि इनमें हम भाग दे दें किसी अंक से तो भी समांतर माध्य में भाग देने पर भी आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें कहा गया है कि ए बढ़ा दिया जाए। समांतर माध्य कितना था? एक्स बार था। एक्स बार में यदि ए बढ़ाएंगे, एक्स बार कितना है, एक्स बार में ए जोड़ेंगे तो ये आपका नया समांतर माध्य निकल के आएगा, यानी ऑप्शन नंबर इसका ए ही राइट आंसर है। समझ में आया कि नहीं? समझ में ना आया हो तो आप लोग कमेंट जरूर करें। ठीक है, चलिए इनको आप लोग नोट कीजिएगा। इसके बाद हम दसवां नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए इनको करते हैं रफ और शुरू करेंगे अब दसवां नंबर प्रश्न। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में जरूर आया होगा, क्वेश्चन नंबर नौ खासकर। ठीक, चलिए अब देखिए नौवां सॉरी दसवां नंबर, ये हो जाएगा आपका दसवां। कहा प्रथम दस अभाज्य पूर्णांकों की माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो प्रथम दस अभाज्य पहले पूर्णांक लिख लेते हैं। प्रथम दस अभाज्य पूर्णांक मतलब कि जो स्वयं से कटने वाले हों, ठीक है, अभाज्य होना चाहिए। एक को नहीं लेना, एक ऋण संख्या है, ठीक है। दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, उन्नीस के बाद हो जाएगी तेईस, कितना है तेईस, कितनी हो गई एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, तेईस के बाद एक कौन सी हो जाएगी छब्बीस तो हुए नहीं, उनतीस है, कितनी है उनतीस, ठीक है। और सभी किस्में हैं, क्रम में भी है, चाहे वो आरोही क्रम हो चाहे अवरोही क्रम, एक क्रम में होना चाहिए, ठीक है। ये आपका किसमें लिखा है आरोही क्रम में, आरोही क्रम, ठीक है। इसके बाद सबसे पहला काम हमें क्या करना है, एन कितने अंक हैं दस, जो कि क्या है सम है, तो हमें क्या निकालना है माध्यिका। माध्यिका बराबर फार्मूला होता है एन बाई टू वां पद plus N by two plus one वां पद बटे में आ जाएगा दो, ठीक है। तो एन की वैल्यू कितनी है दस है, दस बटे दो वां पद प्लस दस बटे दो प्लस वन वां पद बटे में आपका दो, तो दो पंचे दस और ये हो जाएगा दो पंचे दस, यानी ये आपका कितना आ जाएगा पांचवा पद, पांचवा पद, पांच एक छठा पद, छठवां पद बटे में आपका दो आ जाएगा, ठीक है। अब जोड़िए, देखिए पांचवा पद कौन सा है एक दो तीन चार पाँच, ये रहा आपका पांचवा पद प्लस छठा पद आपका ये हो जाएगा तेरह, कितना तेरह, और बटे में आपका दो हो जाएगा। जोड़ेंगे तीन एक चार एक एक दो बटे में दो, काटेंगे तो कितना आ जाएगा बारह, यानी option number B is right answer, ठीक है। तो उम्मीद है बच्चों कि एक से दस तक के क्वेश्चन तो आपको समझ में आ गए होंगे। समझ में आ गए हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए, ठीक है। इससे आपका ही फायदा है, क्योंकि जब आप लोग कक्षा दस पास होकर जाएंगे तो वहाँ पर आपको कक्षा ग्यारह की बारह की क्लासें भी प्रोवाइड करवा दी जाएंगी, ठीक है। और बारह की क्लासें आपकी चल भी रही हैं। तो चलिए इसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे इनके आगे के क्वेश्चन।
आगे क्वेश्चन देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 11 में कहा गया कि आंकड़ों 10, 13, 17, 19, 12, 15, 19, 20, 19 और 17 का बहुलक ज्ञात कीजिए। बहुलक का मतलब होता है जो सबसे अधिक अंक प्रयोग किया गया हो। तो सबसे अधिक आप देख सकते हैं कि ये 19 है, ये 19 है, ये 19 है, तीन बार 19 है, बाकी आपको तीन बार और कोई दिखाई नहीं देगा। इसका मतलब ये है कि ऑप्शन नंबर ये जो सी है ये आपका राइट आंसर है। ठीक है, बहुलक का मतलब यही होता है कि जो अधिक अंक लिखे गए हैं। ठीक है, क्योंकि ये सतत बहुलक वाला है, असतत तो है नहीं, इसमें वर्गांतराल दिया हो, वर्गांतराल वाला आपका इसके इन क्वेश्चनों के बाद मिलेगा। ठीक है, चलिए अब ये जो है क्वेश्चन नंबर 12 को सॉल्व करेंगे तो लिखेंगे सॉल्व नंबर 12। कहा गया 10 व्यक्तियों के भार का समांतर माध्य 45.6 किलोग्राम है, उनके भारों का योगफल ज्ञात कीजिए। ये समांतर माध्य दिया गया है। ठीक है, तो लिखेंगे, क्या लिखेंगे, समांतर माध्य बराबर, समांतर माध्य बराबर पदों के योग की जगह पर लिखेंगे भारों का योगफल। ठीक है, किसका, भारों का योगफल बटे भारों की संख्या, भारों की संख्या। तो समांतर माध्य कितना दिया है, भार का समांतर माध्य यहाँ पर लिख सकते हैं, भार का, भार का समांतर माध्य पैंतालीस दशमलव छह। भारों का हमें योगफल ज्ञात करना है। ठीक है, तो ये हो जाएगा भारों का योगफल बटे भारों की संख्या कितनी है, कितने व्यक्ति हैं, दस व्यक्ति, दस व्यक्ति हैं कि तो दस भार होंगे, तो ये हो जाएगा आपका दस। ठीक है, इसका दशमलव हटाना है तो नीचे एक जीरो लगाएंगे, दशमलव हट जाएगा, दस से दस कट जाएगा, तो आपका जो भार है उसका कितना आ जाएगा योगफल, यहाँ पर देखिए, तो ये हो जाएगा भारों का योगफल, भारों का योगफल बराबर चार सौ छप्पन आ जाएगा, यानी option number B is right answer. ठीक है, अब हम तेरह नंबर को सॉल्व करेंगे तो लिखेंगे सॉल्व नंबर तेरह। इसमें कहा गया प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं की माध्यिका होगी, तो लिखेंगे सबसे पहले अंक लिख लेंगे, प्रथम दस प्राकृतिक, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याएं, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याएं कौन कौन सी हो जाएंगी? अब हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। n बराबर कितना है? दस है। ये है क्या? सम। तो माध्यिका के जो सम का फार्मूला अलग है, विषम का फार्मूला अलग है, ठीक है। तो लिखेंगे माध्यिका बराबर, माध्यिका बराबर एन बाई टू वां पद, वां पद plus N by two plus one वां पद बटे में आपका आ जाएगा दो, ठीक है। इनकी वैल्यू कितनी है? दस है। तो हम जो है इसके नीचे ही सॉल्व कर देते हैं, तो हो जाएगा दस बटे दो वां पद प्लस दस बटे दो, दस बटे दो प्लस वन वां पद और बटे में आ जाएगा आपका दो, ठीक है। ये काटेंगे आपका हो जाएगा पाँच, ये काटेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच, तो ये पांचवा पद हो जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे पांचवा पद प्लस छठवां पद, छठवां पद बटे में आ जाएगा दो। पांचवा पद कितना? एक दो तीन चार पाँच, पांचवा पद पाँच है, छठवां पद छः है बटे में दो, तो छः पाँच ग्यारह बटे दो, इसे काटेंगे तो आ जाएगा पाँच दशमलव कितना हो जाएगा? दो पंचे दस, पाँच दशमलव पाँच, ठीक है। ये आपका आंसर होगा, option number D is right answer, ठीक है। तो उम्मीद है बच्चों कि ये तीनों क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गए होंगे। इसके बाद आपके वैकल्पिक के दो क्वेश्चन और हैं, उनको सॉल्व करने के बाद हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्न सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए, तो इनके बाद हम लोग सोल्व कर, सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह और क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर चौदह और पंद्रह देखिए बच्चों, सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर पंद्रह को सॉल्व करेंगे, ठीक है, ताकि हमें अगला क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हमें पर्याप्त जगह मिल जाए, ठीक है। तो देखिए पंद्रह नंबर में कहा गया कि निम्नलिखित बारंबारता बंटन का बहुलक ज्ञात कीजिए। अब ये आपका वर्ग अंतराल वाला बहुलक है, इसमें वर्ग अंतराल दिया गया है, ठीक है। तो इसका आपको फार्मूला याद होना चाहिए। फार्मूला सबसे सबसे मेन इसे फार्मूला है, तो लिखेंगे बहुलक बराबर, बहुलक बराबर L plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two गुणे में हो जाता है एच। ठीक है, अब ये एल क्या है, सबसे पहले हमें बहुलक देखना सबसे ज़्यादा किसमें है, सबसे ज़्यादा ये है, तो इसको कर लेना है आपको अंडरलाइन। ठीक है, ये है आपका एल, ये आपका एल है, ये आपका एफ जीरो है, ये आपका एफ वन है और ये हो जाएगा आपका एफ टू। इनके बीच में कितने गैप है, दो का गैप है, तो ये आपका हो जाएगा एच। ठीक है, अब जो जो जानकारी है आप यहाँ पर लिख दीजिएगा। तो एफ जीरो बराबर सात, एफ वन बराबर आठ, एफ टू बराबर दो, एल बराबर तीन और एच बराबर दो है। ठीक है, सारी वैल्यू उठाकर यहाँ पर रख दीजिए और सॉल्व कर दीजिए। तो एल का मान कितना है, तीन है। ठीक है, ये वाला क्यों लिया, क्योंकि बहुलक इसका सबसे ज़्यादा है, बारंबारता सबसे ज़्यादा है। ठीक है, और उसके बाद एफ वन, एफ वन आपका आठ है, एफ जीरो आपका सात है बटे टू एफ वन आठ माइनस एफ जीरो सात माइनस एफ टू है दो और गुणे में एच भी आपका दो है, तो ये हो जाएगा तीन प्लस एक, आठ पे सात जाएगा एक, आठ दूनी सोलह माइनस नौ और गुणे में आपका दो, तो ये हो जाएगा तीन प्लस दो एक अन्नम दो बटे में सोलह में से नौ घटा दीजिए, कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा, सात। तो इसमें एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम कितना आएगा, सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस और दो कितना हो गया, इक्कीस दो तेईस, तो ये हो जाएगा तेईस बटे सात। तेईस का भाग दे दीजिए, सॉरी सात का भाग दीजिए तेईस में, तो सात त्रिक इक्कीस कितना आ जाएगा, तीन दशमलव। अब देखिए तीन दशमलव वाला कौन सा, ये वाला है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। पूरा हल करने की जरूरत भी नहीं है, आप भाग भी दीजिएगा तो आपका तीन दशमलव दो आठ छः ही आएगा। ठीक है, तो उम्मीद है बच्चों कि आपको एमसीक्यू जितने भी थे वो सारे के सारे आपको समझ में आ गए होंगे। कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो तो आप लोग जरूर कमेंट्स करें। ठीक है, चलिए इनके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर जो दो अंक वाले होते हैं, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह के बाद क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह और सत्रह देखिए बच्चों, ये दोनों के दोनों क्वेश्चन जो है प्रीवियस क्वेश्चन है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न है और दो अंक वाले प्रश्न है। ठीक है, देखिए इसमें कहा गया सोलह नंबर में कि निम्नलिखित बारंबारता बंटन का बहुलक वर्ग ज्ञात कीजिए। बहुलक वर्ग हमें ज्ञात करना है। देखिए सबसे बारंबारता जिसकी ज्यादा है उसी को हमें पकड़ना है। कौन सा है, ये सत्रह सबसे ज्यादा है, तो उसका बहुलक वर्ग ये हो जाएगा। ये वर्ग अंतराल दिया है, ये इसका बहुलक वर्ग होगा। तो लिखेंगे बहुलक वर्ग कितना है, 12 से 16, ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, ये इसका उत्तर है, बस इतना ही केवल करना है। अब 17 नंबर में क्या कहा गया, एक कारखाने में 50 कर्मियों की दैनिक आय निम्नलिखित सारणी में दिया गया है। ये दैनिक आय है, ठीक है, और ये कर्मियों की संख्या है। तो हमें क्या करना चाहिए, इसमें ये नहीं लिखा गया है कि हमें करना क्या है इसमें। ठीक है, इसमें जो है आपको उच्च सीमा और निम्न सीमा ज्ञात करनी है। क्या ज्ञात करनी है, उच्च सीमा व निम्न सीमा। तो यहाँ पर लिख देते हैं उच्च सीमा और निम्न सीमा, निम्न सीमा ये हमें ज्ञात करना है। ठीक है, तो उच्च सीमा और निम्न सीमा हमें ज्ञात करने के लिए हमें ये पता नहीं इसमें निकालना क्या है, इसमें निकालना क्या है। इसमें कहा उपयुक्त बहुलक, बहुलक वर्ग की, किसकी, बहुलक वर्ग की उच्च सीमा और निम्न सीमा। ठीक है, यहाँ पर आप लिख लीजिएगा बहुलक वर्ग की उच्च सीमा और निम्न सीमा। तो आप देखिए सबसे ज्यादा किसमें है कर्मचारी संख्या, इस 14 नंबर में। किसमें है, इस 14 नंबर में ज्यादा क्या है, कर्मचारी है। तो इसी का हमें क्या उठा लेना है, वर्ग अंतराल। तो इसे हम कहते हैं उच्च सीमा, इधर वाले को, इधर वाले को कहते हैं उच्च सीमा। ठीक है, ये हो जाएगा आपका उच्च सीमा और ये आपका निम्न सीमा होगा। तो उच्च सीमा में आपका हो जाएगा 140 और निम्न सीमा में हो जाएगा आपका 120। ये हो जाएंगे आपके आंसर। ठीक है, तो कहीं पर कोई समस्या वैसे नहीं हुई होगी। अब इसके बाद हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर 16-17 के बाद हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया कि निम्नलिखित बारंबारता बंटन से समानता माध्य ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन 2019, 22 और 23 में पूछा गया है। ठीक है, और इसमें वर्ग अंतराल ये आपका दे दिया है और ये बारंबारता दे दिया है। ठीक है, हमें क्या करना होता है, समा-, समांतर माध्य निकालने के लिए सबसे सिंपल सा फार्मूला होता है। देखिए इसकी है तो तीन विधि समांतर माध्य, प्रत्यक्ष विधि, कल्पित माध्य विधि और मानक विचलन विधि है। ठीक है, हम सिंपल वाली विधि का इस्तेमाल करेंगे। समांतर माध्य बराबर सिग्मा एफ आई गुणे एक्स आई, एक्स आई बटे सिग्मा एफ आई, इस फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, ये तो आपका होता है क्या, एफ आई बारंबारता। तो हमें क्या करना है, हमें अभी एक्स आई ज्ञात करना है। एक्स आई मतलब मध्य मान हमें ज्ञात करना है। ठीक है, हमें क्या ज्ञात करना होगा, मध्य मान।
तो ये हो जाएगा आपका मध्यमान, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्स आई। फिर उसके बाद इसमें आपका एफ आई गुणे एक्स आई ये निकलता है। मध्यमान होता क्या है, इन दोनों उच्च सीमा और निम्न सीमा को जोड़कर दो का भाग देना होता है, ठीक है, वही मध्यमान होता है। तो 10 में 2, 10 और 0 10 हो गया, 10 में 2 का भाग देंगे 5, 20 और 10 जोड़ेंगे 30 होगा, 30 का आधा कितना हो जाएगा 15। कितने गैप चल रहा 10 का, इसमें गैप 10 का गैप है तो 10 का गैप इसमें भी होता जाएगा। तो 15 में 10 जोड़ेंगे 25, 25 10 35, 35 10 45। अब इनको गुणा कर देना है, आठ पाँच चालीस और पंद्रह दूनी तीस के जीरो हासिल तीन हो जाएगा, पंद्रह का पंद्रह, पंद्रह तीन हो जाएगा अट्ठारह, ये हो जाएगा आपका दो सौ पचास, ग्यारह पचे पचपन के पाँच हासिल पाँच, तैंतीस पाँच हो जाएगा अड़तीस, नौ पना पैंतालीस के पाँच हासिल चार, नौ चौको छत्तीस, छत्तीस चार हो जाएगा चालीस, ठीक है। नौ पना पैंतालीस के पाँच हासिल चार और नौ चौक, नौ चौको छत्तीस चार कितना हो जाएगा चालीस। अब इसे आप जोड़ लीजिए, ये जोड़ेंगे कितना हो जाएगा पाँच पाँच दस के जीरो हो जाएगा, और इस सबको आप जोड़ेंगे तो ओवरऑल आप पाएंगे ये बारह सौ साठ है, ठीक है। इसको भी आपको जोड़ना है। ये आपका क्या है, ये एक प्रकार की आपका है सिग्मा एफ आई एक्स आई, और इससे आपका निकलेगा सिग्मा एफ आई, यानी इन सिग्मा का मतलब होता है इनका योग, ठीक है। इसका योग कितना आ जाएगा पचास, बस इस वैल्यू में रख देना है। समांतर माध्य को हम लोग एक्स बार से प्रदर्शित करते हैं, तो ये हो जाएगा बारह सौ साठ, बारह सौ साठ भागे पचास, जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच इकन्नम पाँच, पाँच दूनी दस, दो बढ़ेगा पाँच पचा पच्चीस, पाँच दूनी दस, यानी पच्चीस दशमलव दो समांतर माध्य आएगा, ठीक है। तो चलिए इसके बाद जो है हम लोग क्वेश्चन नंबर अट्ठारह के बाद सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कहा गया कि निम्नलिखित बारंबारता सारणी से माध्यिका ज्ञात कीजिए, और ये क्वेश्चन कई बार लगातार सर ने पूछा गया। देख लीजिए दो हज़ार उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, अभी भी इसके अस्सी परसेंट चांस है आने के, ठीक है। तो चलिए ये आपकी क्या है सारणी दी गई है। हमें माध्यिका निकालने के लिए सबसे पहले फार्मूला याद होना चाहिए। सबसे पहला काम फार्मूला, क्या फार्मूला होता है, लिखेंगे माध्यिका बराबर माध्यिका जिसे हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं, एम ई से। ठीक है, माध्यिका बराबर होता है L plus N by two minus C बटे एफ और गुणे एच, ये फार्मूला होता है। तो हमें सबसे पहले निकालना होगा संचयी बारंबारता। क्या निकालना होगा? संचयी बारंबारता। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे संचयी बारंबारता। ठीक है, कैसे निकालते हैं? इस तीन को यहाँ पर लिख देना है। इस तीन को दस में जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा, तेरह को बीस में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस तीस तीन तैंतीस हो जाएगा। तैंतीस को तेरह से साथ, साथ जोड़ेंगे तो तीन तीन छः, तीन एक चार, छियालीस हो जाएगा। छियालीस चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पचास। और यहाँ पर जो सिग्मा एफ आएगा ना, वो भी आपका पचास ही आएगा, आप चाहे तो जोड़ सकते हैं, ये और ये दोनों बराबर आते हैं। अब सबसे पहला काम आपको क्या करना है, सबसे पहला काम एन बाई टू करना है। एन है क्या, ये पचास है, पचास बटे दो करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस। अब ये पच्चीस किसके अंतर्गत आएगा, किस संचयी बारंबारता के, तो तैंतीस के अंतर्गत आएगा। और इस वाली लाइन को कर लेना है अंडरलाइन। ठीक है, ये आपका होता है सी, ये होता है आपका सी, ये होता है आपका एफ और ये हो जाता है आपका एल। ठीक, तो जो जो वैल्यू आपको पता है यहाँ से लिख दीजिएगा। देखिए सी बराबर है तेरह, एल बराबर है आपका चालीस और एफ बराबर है आपका बीस। बस यहाँ पर वैल्यू रखिए, एल का मान हो जाएगा चालीस प्लस एन बाई टू कितना है, पच्चीस है, तो ये हो जाएगा पच्चीस माइनस सी है आपका तेरह और एफ आपका बीस हो जाएगा गुणे एच। एच की वैल्यू हमने नहीं लिखी है तो एच कितना है, इनके बीच में कितने गैप चल रहा है आप देख सकते हैं। घटाइएगा, चालीस से पचपन से चालीस घटा दीजिए तो पंद्रह का गैप चल रहा है। कितने का गैप चल रहा है, पंद्रह का। ठीक है, तो एच हो जाएगा आपका पंद्रह, तो ये हो जाएगा आपका चालीस प्लस घटाएंगे पाँच में से तीन घटाइए, पाँच में से तीन घटाएंगे तो हो जाएगा दो, और दो में से एक एक, अब बटे में आपका बीस गुणे पंद्रह। अब इसको काटिएगा, पाँच से काट देंगे, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच चौको बीस, चार एक अन्नम चार, चार तिहाई बारह, तो हो जाएगा चालीस प्लस तीन त्रिक नौ, तो ये आ जाएगा आपका उनचास। माध्यिका कितनी आ गई, उनचास आ गई, और ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है बच्चों कि ये 19 नंबर तो आपको समझ में आ गया, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अब आपको एक क्वेश्चन आपको होमवर्क में रहेगा जो कि आपका 20 नंबर होगा, ठीक है। इसकी पहले आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर जो है 20 नंबर आपको हम देते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है, इस क्वेश्चन को आपको लगाना है, ठीक है। इसका आंसर क्या आता है ये आपको कमेंट्स में जरूर पिन करना है, ठीक है। और कल की क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो कल की क्लास का वेट कीजिए, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।